Hello, welcome back to my channel. मैं Neelam आपके साथ। और फ्रेंड, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो देखिए फ्रेंड, आज अब चल रही है deepcleaning और जैसे कि नवरात्रि शुरू होने वाले हैं तो उसके दो दिन पहले मैंने ये cleaning शुरू की और मुझे इसमें टाइम लग गया था दो दिन का, क्योंकि देखो जब मैं जो काम करने होते हैं ना वो मैं ये नहीं सोचती कि वो करवाएँगे या मैं किसी की हेल्प लूँगी, क्योंकि सुबह के एग्ज़ाम चल रहे हैं और हस्बैंड को भी ऑफिस वगैरह रहता है, तो मैं सारा अपनी प्लानिंग के हिसाब से काम करती हूँ। तो एक दिन मैंने उस रूम की की और आज मैंने ये दोनों रूम मतलब किए, तो इसीलिए मैं कोई व्लॉग नहीं डाल पाई इसी चक्कर में, क्योंकि काम बहुत ज़्यादा हो गया था। और ये मैं इस तरह के organiser बना लेती हूँ घर में ही, जो मजबूत डब्बे वगैरह होते हैं और जो ड्रेसिंग टेबल पे जो सामान हम रखते हैं ना, तो उनको जब साफ़ करते हैं हम ड्रेसिंग टेबल तो ईज़ी रहता है, पूरा बॉक्स हम ऐसे हटा लेते हैं, नहीं तो एक एक सामान को हमें हटाना पड़ता है पोंछने के लिए। तो ये देखिए इस तरह का डब्बा है और ये इस तरह की जो पैकिंग पन्नियाँ आती हैं ना, पैकिंग वाले पेपर आते हैं, तो बस उसको मैं लगा लेती हूँ इस तरह से। और इधर मैंने टेप भी लगा दी है, तो यही फेविकॉल वगैरह से या गम से इसे ईज़िली चिपक जाता है। और बाकी इसमें ना सामान अच्छे से रख दो तो मतलब ये रहता है जब अभी हम cleaning करेंगे ना तो सीधा बॉक्स हटा के पोंछ देंगे, और वैसे रहता है बिना उसके तो हर चीज़ एक एक में टाइम ज़्यादा लग जाता है। तो चलिए यही बहुत <laughs> छोटे छोटे काम मैंने बहुत निपटाए थे।
तो हमें डस्टिंग कर देना
मतलब ये होता है ना, हमारी ऊपर की तो cleaning हो जाती है, जो अंदर की है, और जब <laughs> जब से मैं यूट्यूब पे आई हूँ तो थोड़ा सा वीडियो बनाने के चक्कर में हो भी जाती है, उतनी cleaning वगैरह नहीं होती है, deepcleaning नहीं हो पाती है, क्योंकि एडिटिंग करना सब काम मैं खुद से ही करती हूँ। और क्योंकि मैं सुबह का ट्वेल्थ है और मैं चाहती भी नहीं कि जो मेरा है इंटरेस्ट जिस चीज़ में वो मैं खुद ही करूँ। तो ये देखिए मैंने इस बैग से भी इस तरह के organiser बनाए और सामान को, और इसमें ना आ, मतलब अलमारी में जो टी शर्ट वगैरह जो रखी रहती हैं, दुपट्टे वगैरह, इस तरह से आप organiser करके रखेंगे तो ये बहुत ही कम जगह में हो जाते हैं। अभी मैं दिखाऊंगी उसका। और ये है जो पूजा का सामान, थोड़ी सी मैं लिस्ट आपको बता देती हूँ, कोई चीज़ आपकी मिस हो गई हो या मेरी मिस हो गई हो तो आप लोग भी कमेंट्स में बताइएगा। तो ये सिंगाड़े हैं जो कि सिंगाड़े के बीज हैं, जो कि आपको पता है मैं घर में ही पाउडर बनाती हूँ, बाहर से आटा नहीं लाती हूँ सिंगाड़े का। बाकी रोली है और जनेऊ है, काले तिल है। और सामग्री की वीडियो मैंने पहले जो पिछले नवरात्रि जो पढ़े थे, छः महीने पहले जो पढ़ते हैं, उसमें मैंने पूरी वीडियो बताई थी कैसे मैं हवन सामग्री वगैरह बनाती हूँ और कैसे मतलब क्या-क्या तैयारी पहले से करती हूँ, जैसे आम की लकड़ी, मिट्टी को कैसे तैयार करती हूँ, तो वो उसमें फुल वीडियो है, तो इस वजह से मैं इस बार बना नहीं पाई। और बस कुछ कुछ मैं दिखा देती हूँ, जैसे साबूदाना है और व्रत वाले चावल, बाकी यही सब है। और आप लोग खैर ले आए होगे, मेरी वीडियो थोड़ा लेट भी हो गई है। और ये चंदन है, पीला चंदन और सफ़ेद चंदन है और रोली वगैरह मेरे पास थी और ज़्यादा मैं पतंजलि का ही यूज़ करती हूँ और उसी का कपूर वगैरह भी मैं उन्हीं से यूज़ कर लेती हूँ। बाकी सुपारी है। तो ये तिल का तेल भी मैंने ले लिया है वैसे जलाने के लिए। बाकी मैं जो माँ की अखंड जोत जलाऊँगी वो देसी घी की जलाऊँगी। हवन के लिए थोड़ा वो नारियल ले लिया है, गोला ले लिया है और अभी काफ़ी सामान रह गया है लेना, वो भी लिस्ट बनी रखी है, वो मैं लूँगी। और यहाँ बारिश के चक्कर में ना बहुत काम लेट हो रहा है, मैं प्रॉपर वीडियो भी नहीं बना पा रही हूँ इस चक्कर में। तो चलिए दिखाती हूँ वो बैग से जो मैंने बनाए हैं। तो बैग में नीचे बस इसमें ये गत्ता जो होता है ना हार्ड वाला, वो लगा दिया है। और बाकी देखिए एक में मैंने अपनी पूरी ब्लाउज़ें रख दी हैं। जब भी हम कुछ ढूंढते हैं ना तो पूरा उल्ट पुल्ट कर देते हैं और इसमें रखने से मतलब कपड़े बिल्कुल ऐसे के ऐसे रहेंगे और सारे तुम्हें दिख भी रहे हैं, सारे पता भी चल रहे हैं इसमें क्या क्या है। किधर भी हिलाओ डुलाओ तो कुछ कपड़े इधर उधर प्रेस मतलब ख़राब भी नहीं होंगे, जैसे फ़ोल्ड किए हैं वैसे के वैसे रहेंगे और आराम से इजीली मतलब निकल भी जाती है। कोई भी टी शर्ट वगैरह कुछ भी निकालो, एक के ऊपर एक करके भी हम अलमारी में रख सकते हैं। तो इस तरह से organiser मैंने बनाए, ये मतलब बनाए हैं मैंने पाँच छः बनाए हैं इस तरह के। और बच्चे तो क्या कभी-कभी हमें इतनी जल्दी होती है ना, हड़बड़ी में एक ब्लाउज़ ढूँढने के चक्कर में सारी ब्लाउज़ों को उल्ट पुल्ट कर देते हैं। तो आप इसमें जो इसका हैंडल होता है ना पकड़ने का, उसको भी कर सकते हो और इस तरह से सुई का इसमें टाँका लगा के इसको एकदम फिनिशिंग के साथ भी तैयार कर लेना कर। तो बस फ्रेंड बाकी तो मेरी तैयारी हो गई है। इस समय बारिश की वजह से आम की लकड़ियाँ भी सूखी हुई नहीं मिल रही हैं, मिट्टी वगैरह मैंने छान ली है, तैयार कर ली है। और बाकी थोड़ा बहुत मंदिर भी मैंने लगा लिया है, वो मैंने पहले भी वीडियो में सब बताया कि मैंने कितनी तैयारी मैं एक दिन पहले ही कर लेती हूँ। तो बस इसी चक्कर में, ये सब तैयारियों के चक्कर में ही वीडियो नहीं बना। और जैसे कि मैं मंदिर इस, ये वाली जो मेरी सेंटर टेबल है इसी पे मंदिर लगाती हूँ। वैसे हम इस, इसको यूज़ भी नहीं करते हैं सेंटर टेबल को, बस ऐसे ही इस पे सामान वगैरह रखा रहता है। तो इसी पे मैं मोस्टली मतलब हर साल मैं इसी टेबल पे लगाती हूँ मंदिर। तो ये मैंने आर्टिफिशियल जो फ्लावर मंगाए थे ऑनलाइन, उसी से मैं थोड़ा सा डेकोरेट करूँगी। और ये जो मनी प्लांट की बेल आती है आर्टिफिशियल, उसी को मिक्स करके बस इस तरह से मैंने कुछ सजाने की कोशिश की है। तो बताइएगा कैसा लगा डेकोरेशन। तो फ्रेंड्स दो दिन में जहाँ मैं बिज़ी रही, जो जो मैंने किया उसका छोटा छोटा क्लिप मैंने आपको दिखाया। तो थोड़ा बहुत वीडियो आपको यूज़फुल लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना चैनल को।
क्योंकि इन छोटी छोटी क्लिप में ही बहुत टाइम लगता है एडिटिंग करना, उस वीडियो को बनाना प्रॉपर, और उसमें ना इतना टाइम ही नहीं मुझे मिल रहा था घर के काम से कि मैं वीडियो को बना पाऊँ, तो इसलिए मैं शॉर्ट वीडियो डाल रही थी। पर लेकिन मैं लॉन्ग वीडियो नहीं डाल डाल पाई, नहीं तो मैं कल डालने का सोच रही थी। वीडियो बना रखा था लेकिन उसको एडिटिंग करने का बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा था। तो चलिए, कैसा लग रहा है आपको माता रानी का दरबार? और जब यहाँ माँ की चौकी वगैरह लगेगी, पूरा दरबार सजेगा तो बहुत ही सुंदर लगेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और फिर उसमें दर्शन करेंगे माता रानी की ड्रेस वगैरह मैंने कैसे पहनाई, कैसे उनको तैयार किया। तो फ्रेंड ओके, बाय बाय, जय माता दी।